जो बच्चे SSC CGL 2022 के लिए प्रिपेयर करने हैं उनके दिमाग में अभी एक कॉमन डाउट होगा कि अभी पैटर्न तो चेंज हो गया, लेकिन उसके हिसाब से जो बिगिनर लोग हैं उन्हें अभी कौन सी चीज़ें पहले पिक करनी चाहिए, क्योंकि टाइम बहुत ही कम है हमारे पास और इतने कम समय में इतना ज़्यादा कंटेंट करना अपने आप में एक चैलेंज है। आप कोई भी बैच भी किसी का ज्वाइन करेंगे तो आपको कम से कम सात से आठ महीने उस बैच को कंप्लीट करने में लगेंगे। लेकिन अभी हमें ऐसा क्या करना चाहिए, क्या अभी हमें किसी बैच पे रिलाई करना भी चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो अभी हमें कर लेनी चाहिए। Chapter wise Weightage के हिसाब से हम देख लेंगे कि ये ये चैप्टर तो आप करके जाओ, अगर आप ये करके चले गए तो आपका टीयर वन में सिलेक्शन ईजी हो जाएगा और हो ही जाएगा, क्योंकि ये टीयर वन जो है वो क्वालिफाइंग है, हमें मालूम है। अब उसके नंबर तो ऐड होने नहीं है, तो हमें जो बिगिनर्स बच्चे हैं उनको ज़्यादा फोकस किस पे करना है इस वक्त, टीयर वन पे करना है। तो उसी की Chapter wise Weightage के लिए आज हम डिस्कस करेंगे। My name is Jeevi Singh, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप देखिए कि बिगिनर के लिए फोकस होगा टीयर वन, लेकिन जो बच्चा प्रो है उसके लिए फोकस होगा टीयर टू। वो अभी से टीयर टू की तैयारी को साथ में लेके चलेगा। हालांकि एक डिटेल्ड वीडियो जिसके अंदर बहुत कुछ चीज़ें मैं बताऊंगा वो एक अलग आएगी। अभी सिर्फ Chapter wise Weightage के ऊपर है कि ये ये पढ़ के चले जाओ तो आपका ये जो टीयर वन है ना ये क्लियर हो जाएगा। अपना मेन टारगेट ये है कि इसको क्वालिफाइंग है तो इसको बस क्वालिफाई कर लेंगे हम, ठीक है। आप देखिए कि इसमें भी मैथ्स है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, GS है, और इसमें भी सेम चीज़ें ही हैं। और बस ये हो सकता है कि एक लेवल का डिफरेंस आ सकता है टीयर टू के अंदर, ठीक है। टीयर वन में इजी लेवल हो सकता है और टीयर टू में थोड़ा सा हो सकता है कि मुश्किल लेवल के क्वेश्चन पूछ लिए जाएं। हालांकि ये कोई हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन के साथ नहीं बोला जा सकता है। इसका कारण कुछ लोग ये देते हैं कि यहाँ पे दो नंबर का क्वेश्चन होगा और यहाँ पे तीन नंबर का, लेकिन उसका कारण मैं इस चीज़ को यहाँ से भी कॉन्ट्राडिक्शन दे सकता हूँ कि यहाँ पे इन्होंने वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग की है तो वो ईजी हो जाएगा। वन थर्ड की नेगेटिव को मतलब कि थ्री तीन नंबर का है तो वो एक नंबर की नेगेटिव होगी, ईजी हो जाएगा। सिर्फ हो सकता है इस वजह से भी यही चीज़ की हो। और यहाँ पे वन फोर्थ की थी, तो मतलब कि इस चीज़ का और इस चीज़ का जो लॉजिक है कि वहाँ पे तीन नंबर का क्वेश्चन होगा, ये तो मैं यहीं पे कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा हूँ कि ये कोई ज़रूरी नहीं कि वहाँ पे टफ हो, लेकिन अभी एक अजम्पशन लगा के हम चल सकते हैं क्योंकि जब भी प्रिपरेशन करते हैं तो वर्स्ट के लिए करते हैं, ठीक है भाई। तो अभी जो बच्चे बिगिनर हैं वो इनमें कौन कौन से चैप्टर्स पढ़ लें कि हाँ हंड्रेड परसेंट उनका काम बन जाए, और यही जो चीज़ें हैं आगे चल के थोड़ा सा बड़ा रूप इसके अंदर लेंगी। जैसे कि मैथ्स के सिलेबस की बात करें तो स्टैट्स है, तो स्टैट्स यहाँ पे नहीं है, जो स्टैट्स और प्रोबेबिलिटी की चीज़ें डाली गई हैं अभी वो यहाँ पे ना डाल के अभी इस वाले सिलेबस में डली हुई हैं। तो कहने का मतलब है कि कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा रूप आ जाएगा उन चीज़ों का और थोड़ा सा इन डेप्थ जाने की कोशिश हो सकती है एसएससी की। ओके, तो चलिए हम एक एक करके देख लेते हैं सारी की सारी चीज़ें। आप देखिए कि मैथ्स का अगर आप दो भागों में हमें पता है कि अरिथमेटिक और एडवांस, और ये भी मुझे मालूम है। देखिए ये कुछ चैप्टर मैंने अरिथमेटिक में ही डाल दिए हैं ताकि तीन कैटेगरी ना बनानी पड़े। आप देखिए कि अरिथमेटिक का पिछले तीन साल का ट्रेंड जब देखेंगे, थ्री इयर्स का ट्रेंड देखते हैं, तो अरिथमेटिक को हाई Weightage दी गई है और एडवांस का जो लेवल है उसको बहुत ही कम रखा गया है। उससे पहले क्या होता था कि एडवांस का अच्छा लेवल आता था, लेकिन अब एडवांस का लेवल इतना रिड्यूस कर दिया गया और सारा गेम अरिथमेटिक है, इसके लेवल को एकदम से राइज कर दिया गया, इसके लेवल को कम कर दिया गया। और यहाँ पे तो ऐसा है एडवांस में कि अगर आप फॉर्मूले वगैरह भी पढ़ के चले गए तो भी आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अरिथमेटिक में क्या है कि ये जो चैप्टर मैंने लिखे हैं ना, इनकी Weightage सबसे ज़्यादा, इनका क्वेश्चन तो आना ही आना है आपका हंड्रेड परसेंट। परसेंटेज आप नहीं करोगे तो बहुत सारे चैप्टर ऐसे हैं जो सब इसी से रिलेटेड हैं, परसेंटेज और रेशो, जितने भी चैप्टर है इन दोनों से रिलेटेड है, तो इसको आपको करना ही पड़ेगा, कोई आपके पास ऑप्शन नहीं है। हो सकता है परसेंटेज का अलग से सवाल ना आए, लेकिन परसेंटेज करोगे ही नहीं तो फिर आगे वाले कोई भी चैप्टर्स जो है वो आप कर ही नहीं पाओगे, जैसे कि प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट। अब यहाँ पे मैं बोलूँगा एस आई सी आई को भाव अभी मत देना, क्योंकि एस आई सी आई के मुश्किल क्वेश्चन भी वो पूछ सकते हैं, इसमें बहुत सारी वैरायटी बनती है एस आई सी आई में और लेंदी भी जा सकता है वो क्वेश्चन, तो इसीलिए और इसको क्या प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत होगी एस आई सी आई को, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अभी अवॉइड कर देना, मेंस के टाइम में कर लेना उसको अगर करना है तो, क्योंकि अभी टाइम कम है। जिनके पास टाइम कम है, जिन्होंने कुछ कर नहीं रखा, मैं उनके हिसाब से ये सब चीज़ें बता रहा हूँ कि ये ये कर जाओ तो तुम्हारा मैथ्स में ठीक स्कोर आ जाएगा। टाइम स्पीड डिस्टेंस और टाइम वर्क, ये दोनों एक से चैप्टर हैं, आपने एक चैप्टर कर लिया तो दूसरे को साथ के साथ कर लेना, क्योंकि लगभग चीज़ें सेम ही है। ऐसी बोट्स एंड स्ट्रीम और पाइप्स एंड सिस्टर्न है, तो ये भी लगभग सेम से ही कंसेप्ट इसके अंदर लगते हैं, जब आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो सेम ही लग रहा होगा। अब ये है कि ये इनमें टाइम बहुत लगेगा, लेकिन एक बार आप कर लेंगे तो आप देखिए ना कि सेम सेम सी चीज़ कर रहे हो तो इंटरलिंक्ड है बहुत ज़्यादा, ठीक है। और इनमें से क्वेश्चन आना ही है, एक इसका आना है, एक इसका आना है, और एक क्वेश्चन अगर टीयर वन में आ रहा है किसी चैप्टर का तो ये बहुत बड़ी बात होती है। अब मान लो कि एलसीएम एचसीएफ के क्वेश्चन पूछता ही नहीं, तो काहे को एलसीएम एचसीएफ के अंदर इतना ज़्यादा आपको घुसना है। ऐसी नंबर सिस्टम का देखिए, नंबर सिस्टम में बहुत ज़्यादा डीप या बहुत ज़्यादा लेंदी क्वेश्चंस अभी करने की ज़रूरत नहीं है, वो नहीं पूछेगा टीयर वन के अंदर, क्योंकि कुछ कंसेप्ट इसमें ऐसे होते हैं जो बहुत ही लंबे लंबे चले जाते हैं। ज़्यादातर तो वैसे डिविजिबिलिटी वगैरह वाली क्वेश्चन पूछता है, हर बार वही पूछ रहा होता है कि आठ की, ग्यारह की, नौ की, ये सब चीज़ें ही पूछ रहा होता है इतना ज़्यादा, और या फिर रिमाइंडर थ्योरम के ऊपर क्वेश्चन पूछ रहा होता है, लगभग ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा होता है वो नंबर सिस्टम में। हालांकि ये दोनों भी अपने आप में छोटी चीज़ें नहीं है, इनके अंदर बहुत वैरायटी बनती है, हमने सब पढ़ा रखा है तो आप देख लीजिएगा जाके। तो ये नंबर सिस्टम आपको करना ही करना है, और टीयर टू के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट ये चैप्टर हो जाता है। और ऐसी सिंप्लीफिकेशन है जो इसके क्वेश्चन अगर देखिए कि एक भी आ सकते तो भी आ सकते हैं, और इसको थोड़ा सा अगर कर लेंगे तो कैलकुलेशन भी आपकी अच्छी हो जाएगी और स्पीड भी बन जाएगी। तो ये आप कर लीजिएगा, क्योंकि ये टीयर टू में भी ये दोनों चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। और रही बात डीआई की, तो डीआई अगर आपने परसेंटेज और रेशो कर लिया है तो डीआई हो गया आपका। यानी कि ये दो करने से डी आई हंड्रेड परसेंट हो जाता है। और आपको पता है कि चार से पाँच क्वेश्चन अगर डी आई के आ गए तो यानी कि परसेंटेज का और रेशो का यहाँ भी बेनिफिट मिल रहा है आपको एक तरह से, क्योंकि ये भी क्या है डी आई अरिथमेटिक ही है और परसेंटेज रेशो के खुद के क्वेश्चन आ गए तो वहाँ पे बेनिफिट मिल रहा है, साथ में प्रॉफिट लॉस के अंदर परसेंटेज का बेनिफिट मिल रहा है, रेशो का बेनिफिट आपको टाइम स्पीड डिस्टेंस और टाइम वर्क में मिल रहा है। अब देख रहे हैं बहुत ध्यानपूर्वक मैंने ये पूरे चैप्टर्स चूज किए कि ये ये आप कर लेना। अब इस इधर जो है ट्रिग्नोमेट्री को ज़्यादा Weightage देना और अलजेब्रा को, ये दोनों अच्छे से कर लेना, तो आपका लगभग बहुत बड़ा पोर्शन जो है एडवांस का यहीं पे कवर हो जाएगा। और ये दोनों कंपैरेटिवली आसान है, लेकिन ज्योमेट्री और मेंसुरेशन जो है इनको मैं फर्स्ट गो में नहीं बोलूँगा करने को। उसका कारण है कि ज्योमेट्री को अगर आपको करना है तो हमने क्या कि कंसेप्चुअल वीडियोस बना रखी हैं ज्योमेट्री की, वो लगभग होंगी आठ नौ घंटे की होंगी, आप देख लेना ज्योमेट्री की, उसके अंदर बहुत कुछ हमने डाल रखा है जो डिजिटल बोर्ड पे मैंने पढ़ा रखी है, तीन सौ घंटे की सीरीज़ के अंदर जाके आप देख सकते हैं। वहाँ पे आपको लगभग सारी थ्योरम सब कुछ मिल जाएगा और दो दो तीन तीन क्वेश्चन भी प्रैक्टिस को मिल जाएंगे, तो वो एक तरह से आप तुरंत उससे कवर कर पाएंगे ज्योमेट्री को। यानी इसको थोड़ा फॉर्मूला बेस्ड तरीके से कर लीजिएगा तो हो जाएगा आपका काम, लेकिन बहुत ज़्यादा डीप में अभी आप ज्योमेट्री पढ़ने बैठोगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, ज्योमेट्री छोटी चीज़ नहीं है, तो इसको अभी के लिए अवॉइड कर सकते हो। और ऐसी ही सेम चीज़ मेंसुरेशन, मेंसुरेशन में सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले पढ़ लो भाई मेरे, अगर फॉर्मूले पढ़ लिए तो उनके एक एक दो दो सवाल करके देख लो। स्लांट एज वाला जरूर कर जाना, स्लांट हाइट स्लांट एज इनको कैसे निकालते हैं, बस वो छोटे छोटे सी चीज़ें हैं, अगर वो फंस गई तो फिर आपका तुरंत अच्छा काम हो जाएगा। तो ये टोटल मैंने बताया मैथ्स का, और मैथ्स का मैंने बहुत अच्छे से इसीलिए बताया क्योंकि कारण उसका है कि मैथ्स ही ज़्यादा टाइम कंज्यूम करेगा आपका, तो यहाँ से आपका टाइम सेव हो जाएगा। दूसरी चीज़ देखिए इंग्लिश की, इंग्लिश के अंदर देखिए कि जो टीयर टू में भी वो ज़्यादा चीज़ अच्छी करने की कोशिश करेगा या बढ़ाने की लेवल कोशिश करेगा, वो क्या है, कॉम्प्रिहेंशन पार्ट का। तो इसीलिए इस पर कॉम्प्रिहेंशन पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस डाल लेना इस बार। बेशक से टीयर टू के अंदर हो सकता है कि टीयर वन के अंदर हो सकता है कि इतना ज़्यादा मुश्किल ना पूछे, लेकिन उसका काम टीयर टू में भी आएगा, क्योंकि आप ऐसा नहीं कर सकते कि सब कुछ छोड़ के चले गए कि हाँ आप तो इसको तो टीयर टू में करेंगे। तो टीयर टू में क्या क्या कर लोगे तुम दो ढाई महीने में, इतना भी कुछ नहीं होने वाला, इतना समय नहीं बचेगा कि आप टीयर टू में सब कुछ ही कर रहे हो, सब कुछ ही छोड़ दिया आपने। मैथ्स के अंदर छोड़ दिया चलेगा, लेकिन इंग्लिश के अंदर आप छोड़ के नहीं जा सकते। इंग्लिश में टीयर वन और टीयर टू को दोनों को एक साथ लेके चलो और सारा काम करो। ये मैं मान के चल रहा हूँ कि जो ग्रामर वगैरह है वो तो आप पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, मैं उसके अलावा बता रहा हूँ आपको एक्स्ट्रा की जो टीयर टू है उसके अंदर थोड़ा सा लेवल रेस किस किस का होगा, जंबल्स का, पैरा जंबल्स जो होते हैं पी क्यू आर एस, तो जरूरी नहीं कि वो पी क्यू आर एस यही पूछे, वो ये भी पूछ सकता है। यानी अब इसको अरेंज करो, अब इसको अरेंज करना उतना ही मुश्किल हो जाएगा और ये टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, टाइम टेकिंग हो जाएगा। ठीक है भाई, तो ये इस तरह से। और क्लोज टेस्ट को कितना भी मुश्किल बना सकता है, वो फ्रेजल वर्ब का इस्तेमाल करवाने लग गया तो और मुश्किल हो जाएगा, प्रेपोजिशंस का इस्तेमाल करवा सकता है क्लोज टेस्ट में, तो इसको आपको करना है। इसके लिए भी हम भी करेंगे कुछ कोशिश के आपके लिए लेके आएँ। ऐसी आरसी जो है, आरसी हालांकि टीयर वन में नहीं आता है तो इसको फिलहाल के लिए आप छोड़ सकते हैं। टीयर वन में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आजकल नहीं दे रहा है, लेकिन टीयर टू में तो आएगा ही, इसके चांसेस हाई रहेंगे। अभी तक तो आ रहा था टीयर टू में, हालांकि अभी इतना 45 क्वेश्चंस कम नहीं होते हैं उसके अंदर। तो देखते हैं कि क्या हो आएगा आएगा। वैसे मेरे को लगता है कि टीयर टू में ऐसा नहीं हो सकता कि सिर्फ क्लोज टेस्ट दे दे, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी देगा वो। अब नरेशन और एक्टिव पैसिव ये फ्री के नंबर होते हैं। अब इसमें भी किसी के नंबर कट गए तो भैया फिर तो लानत वाली बात है, ये फ्री के नंबर है। ये तीन पार्ट हैं जो टीयर टू के अंदर जिनका लेवल रेस किया जाएगा, और बाकी ये जो हैं इनका तो क्या लेवल रेस करेंगे, ये इसलिए मैंने लिख दिया कि ये सीधे सीधे फ्री के नंबर होते हैं ये सारे के सारे, ठीक है। One word substitution, idiom phrase, active passive, narration. Vocab मैंने इसलिए नहीं लिखी है क्योंकि वोकैब अथा है, वो कितनी भी हो सकती है, तो वो आप जितनी कर सकते हैं करिए। मैं ये नहीं बोलता कि वोकैब पे बहुत ज़्यादा टाइम ख़राब कर दो, क्योंकि वोकैब की Weightage इतनी होती भी नहीं है टीयर टू में भी, ठीक है। तो पता लगे कि तुम हफ्ता भर तुमने वोकैब पे ख़राब कर दिया, उससे अच्छा तो इन पे लगा लो उतना टाइम, तो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा आपका। आपको सेलेक्टिव रहना पड़ेगा चीज़ों के लिए। इसके अलावा रीजनिंग की बात करता हूँ तो आपको ये जो चैप्टर हैं ये थोड़े से दिक्कत वाले होंगे, स्पेशली टीयर टू के अंदर इनका लेवल जो है लेवल जो है बढ़ेगा इनका, ठीक है। तो उसके हिसाब से आपको ये और अच्छे से करने पड़ेंगे। लेकिन अब मैं फिर वही बोल रहा हूँ कि अगर आपने मैथ्स के इतने चैप्टर छोड़ के जा रहे हो तो आप टीयर टू के हिसाब से ही रीजनिंग को भी करो प्रैक्टिस भाई मेरे, फिर आप इन Topics पे बहुत अच्छे से ध्यान दो। स्पेशली यहाँ पे ये जो साइन वाला है ना, इसमें क्या होता है, टाइम बहुत कंज्यूम हो जाता है, टाइम इंक्रीज, टाइम बहुत हाई ले लेता है साइन वाला। इसमें गंदे से गंदा क्वेश्चन भी बन सकता है। और आप देख लेना प्रीवियस ईयर के दो तीन साल के पेपर देखोगे तो उसमें साइन वाले क्वेश्चन कुछ कुछ ऐसे हो रखे हैं, बेशक से वो positive negative negative positive multiply divide sign की गेम है, लेकिन वो ऑप्शन भी इतने अजीबोगरीब लंबे लंबे होते हैं और कोई कई बार क्वेश्चन भी बहुत लंबा होता है, तो वो ऐसे क्वेश्चंस को फर्स्ट गो में छोड़ देना चाहिए। ये टाइम कंज्यूमिंग वाले क्वेश्चन है, तो इनकी थोड़ी सी अगर प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको अंदाजे लगने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। ऐसी क्लासिफिकेशन में गलती होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो थोड़ा सा क्लासिफिकेशन देख लीजिएगा। और रही बात ये इन सब Topics की, तो इनके अंदर क्या है कि कोडिंग डिकोडिंग में बहुत सारे टाइप बनते हैं, आप वो देख लेंगे तो जल्दी हो जाएगी कोडिंग डिकोडिंग। लेकिन रही बात सीरीज, मिसिंग नंबर और नंबर एनालॉजी की, यहाँ पे थोड़ा सा वो घुमा सकता है, तो ये कई बार क्लिक नहीं करते। ये जो तीन टॉपिक है ये क्लिक नहीं ईजिली करते, तो इनको आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस ज़्यादा करनी पड़ेगी। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा ईजिली ये क्लिक करेंगे, ठीक है भाई। तो ये रीजनिंग के लिए हो गया। अब वो नहीं है कि कटिंग फिगर को, नंबर ऑफ फिगर काउंट करने को तुम लगे हो उसमें प्रैक्टिस करने, मैंने तुम सीधा सीधा बता दिया कि प्रैक्टिस क्या करनी है ज़्यादा, ठीक है। अब GS की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, करंट अफेयर। और इस बार हमने देखा कि केमिस्ट्री का बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। एसएससी के जितने भी एग्जाम हो रहे हैं ओवरऑल Weightage निकाली जाए तो केमिस्ट्री की ज़्यादा आ रही है एज़ कंपेयर टू बायोलॉजी, तो केमिस्ट्री को थोड़ा सा ज़्यादा फोकस डालने में ही फ़ायदा रहेगा मेरे हिसाब से तो। और ऐसे ही हिस्ट्री जो है और ज्योग्राफी है, ये जो है ये दोनों तो मैं पॉलिटी को इसलिए नहीं कंसीडर कर रहा हूँ अभी क्योंकि पॉलिटी से बहुत कम सवाल पूछे जाते हैं अभी तक, तो ये दोनों का Weightage बहुत हाई इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि एक तो इनके अंदर स्टोरी फॉर्मिंग बहुत हमने कर रखी है, बहुत अच्छे से ये पढ़ा रखा है, तो आपको ये बस कुछ नहीं करना, आपको वीडियो देखनी है और फिर हमारी पीडीएफ पढ़ लेनी है तो आपका काम हो जाएगा। ये इन दोनों के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वीडियो देख लो, आपका काम हो जाएगा।
आर्ट एंड कल्चर के बहुत सवाल पूछ रहा है, जितने भी एसएससी के एग्जाम हुए, C H S L, C G L, M T S, art and culture के इतने सवाल पूछे जा रहे हैं। फिर स्पोर्ट्स एंड अवार्ड्स के पूछे जा रहे हैं, टर्मिनोलॉजी, अपकमिंग स्पोर्ट्स इवेंट्स, फिर मिसलेनियस के पूछे जा रहे हैं। ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल मात्र लिखे हैं। जीएस में देखिए कुछ इंपॉर्टेंट नहीं होता, जीएस में सब कुछ ही इंपॉर्टेंट होता है और हमने ये बहुत सारी चीज़ें दे दी हैं। कहाँ दी हैं अभी आपको थोड़ा सा इसका भी ब्रीफ दूंगा मैं। तो ये तो आपको मालूम ही है कि टीयर वन की ये सारी की सारी Weightage रहती है, ये चारों सेक्शन है, पचास पचास नंबर का है, एक घंटा मिलेगा, ठीक है। आप देखिए उससे पहले हम आगे बढ़ें, टेस्ट बुक की मैं थोड़ी सी बात करता हूँ कि इस वक्त टेस्ट बुक का जो है, बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे थे कि हम टेस्ट बुक का पास ले लेते हैं जिससे कि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी, मॉक टेस्ट आपको बैक टू बैक देने पड़ेंगे। लेकिन उसके लिए आप ध्यान दीजिए कि पाँच सौ रुपये का जो हुआ करता था वो अब टू सेवेंटी का हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ कुछ दिन के लिए हो रहा है, ये दो चार दिन के लिए हो रहा है, अट्ठाईस से तीस सितंबर, ये देखिए, ठीक है, अट्ठाईस से तीस सितंबर लोवेस्ट प्राइस हो रहा है। इसमें आपको ये कोड यूज़ करना है जी वी टेन और आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। साथ में जो कुछ लकी विनर होंगे उनको ये मारुति और कुछ को स्मार्टफोन, ये तो चलिए थोड़ा लक बेस्ड है, बट मेरा मेन फोकस है कि आप अगर तैयारी कर रहे हैं तो ये जो इतना प्राइस है ये सबसे लोवेस्ट प्राइस अभी तक का है। तो टेस्ट बुक का पास को आप ले लीजिएगा। यहाँ पे आपको बैक टू बैक प्रैक्टिस करनी है, 600 प्लस एग्जाम्स इसके अंदर कवर्ड हैं, 48,000 प्लस मॉक टेस्ट हैं, बहुत कुछ है इसके अंदर, प्रीवियस ईयर बेस्ड पेपर्स हैं, इनके खुद के पेपर्स हैं, तो ये सब आप कर लीजिएगा। अब इसके अलावा मैं आपको और बता दूँ, जीएस की बात करते हैं, इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाके इसको ले सकते हैं आप। अब मैं पीडीएफ सोर्स की बात करता हूँ। हम क्या कर रहे हैं, अगले दो से तीन दिन के अंदर अब एक बहुत बड़ी लॉन्चिंग होने वाली है, जिसके अंदर कि हमने ये पूरी की पूरी पीडीएफ्स को चेंज कर दिया है। एकदम नई वाली पीडीएफ्स हम लेके आ रहे हैं, नए पैटर्न के हिसाब से और नई चीज़ों के हिसाब से। जिन्होंने पहले ले रखी है उन्हें कुछ नहीं करना है अभी, वो उनका सब कुछ चेंज कर दिया जाएगा ऑटोमेटिकली, आपको बस अपनी ड्राइव रिफ्रेश करनी है। लेकिन जिन्होंने नहीं लिया उनको मैं थोड़ा सा आइडिया दे दूँ कि इसके अंदर हमने लगभग 67 फोल्डर ही रखे हैं, लेकिन हमने वो 67 के 67 में बहुत सारे चेंजेस कर दिए हैं, बहुत सारी नई चीज़ें ऐड कर दी हैं जो हमें लग रहा था। और लगभग हमने क्या किया है अभी, आ, ये सारे टॉपिक तो आने ही वाले हैं, इसके साथ साथ 30 से 35 नए टॉपिक, 30 से 35 न्यू टॉपिक्स, ताकि नए पैटर्न को हम पकड़ पाएँ, ठीक है भाई, नए पैटर्न को पकड़ पाएँ, वो भी हमने ऐड कर दिए हैं। और अभी जो इसका प्राइस ये है 189 जीएस कोर्स का, और अरिथमेटिक का है 199, तो दोनों को लेंगे तो 299 का है। तो कॉम्बो आप लेना चाहे कॉम्बो ले सकते हैं, आप अलग से जीएस का लेना चाहे तो अलग से ले सकते हैं। और अभी जो न्यू आने वाला है उसका एकदम से अलग हाई रहेगा इससे प्राइस, तो अभी आपको फ़ायदा रहेगा क्योंकि 2-3 दिन के बाद वो जो आने वाला है उसमें बिल्कुल सब चीज़ें नई हैं, तो आपको वही मिलेगा। ऐसा नहीं कि अभी आप ले लेंगे तो आपको कुछ पुराना दे देंगे, वो ही आपको मिलेगा, लेकिन वो मिलेगा दो तीन दिन के बाद जब वो नया लॉन्च हो जाएगा। अभी आपको पुराने में ही ऐड किया जाएगा, लेकिन वही पुराना जो है उसके अंदर हम सारी चीज़ें चेंज कर देंगे, तो एक ही रात में सब कुछ चेंज कर देंगे, तो फिर आपको वो नए का नया सारा का सारा कंटेंट अपने आप वहाँ पे शो होने लग जाएगा आपकी गूगल ड्राइव में, ठीक है भाई। लेकिन वो मिलेगा सभी के साथ आपको, अभी के लिए आपको पुरानी में ऐड कर देंगे, लेकिन जैसे ही हम लॉन्चिंग करेंगे तो उसमें फिर वो सभी का सभी नया कंटेंट सबको जैसे एक साथ मिल रहा होगा तो आपको भी उसी टाइम पर मिल जाएगा। आपके अपने आप ही वहाँ पर पीडीएफ्स को चेंज शो करेगा, खुद ही आपको समझ में आ जाएगा कि ये एकदम से नया वाला है, ठीक है। और हमारा टारगेट है कि इसमें बहुत ज़्यादा हाई नंबर लाए जाएँ आपके GS में। हालांकि अब टीयर वन में उतना फोकस नहीं रहेगा नंबरों का जितना टीयर टू में रहेगा, तो टीयर टू में भी GS आनी है, तो अपना फोकस ज़्यादा उसी पे रखिए, क्योंकि GS के बिना आपका कोई भी आपको पोस्ट मिलनी अब आसान नहीं रहेगी। GS की Weightage बहुत ज़्यादा होगी और बहुत इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। और ये सभी की सभी पीडीएफ जितनी भी आप सोच सकते हैं, सब जितना भी है करंट अफेयर, अटरम शटरम, जो जो चीज़ें हैं सब हमने डाल दी हैं। केमिस्ट्री की, फिजिक्स की, जो तुम सोच सकते हो सारी की सारी साइंस की, इकोनॉमिक्स की, बायोलॉजी की, जो जो तुम्हारे दिमाग में सब डाल दिया इसके अंदर, ठीक है। तो ये जो है मिसलेनियस Topics डाल दिए, स्पोर्ट्स के, अवार्ड्स के, टर्मिनोलॉजी के, जो जो दिमाग में आएगा आपके, हर एक चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो इसके लिए भी आप डिले मत करना, ठीक है। ये मैंने लिख दिया कि 189 का और 299 में ये कॉम्बो है। तो इसका मैंने पूरा का पूरा प्रोसेस नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखा है, जिस पे आपकी Google Pay, PhonePe, Paytm कर सकते हैं। वो नंबर भी हमने लिख दिया डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे वो करने के बाद आपको जो इसका Payment का screenshot है हमें मेल करना है। मेल पे जब आप भेज देंगे तो वहाँ पे अपनी ईमेल आईडी भी लिख के भेजना, तो अगले 24 घंटे में आपको गूगल ड्राइव में हम लोग ऐड कर देते हैं, जहाँ पे आपको ये सारी की सारी पीडीएफ्स का एक्सेस मिल जाता है और आप पढ़िए उसको फिर और क्या करना है, ठीक है भाई। तो बाकी अगर 2-3 दिन वेट करना है तो वेट करो, क्योंकि लॉन्चिंग के वक्त भी आप ले सकते हो इसको, लेकिन वहाँ पे क्या कि रश बहुत हो जाएगा, I know, तो फिर आपको 3 से 4 दिन कम से कम ऐड करने में हमें लगेंगे, तो वो एक थोड़ी सी दिक्कत रहेगी। इससे बेटर है कि रश से बचने के लिए और प्राइस हाइक से बचने के लिए अभी आप इसको ले सकते हैं, ठीक है भाई। तो टेक्स्ट बुक का भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया और इसके बारे में भी सारी की सारी डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। बाकी 2-3 दिन का वेट करो, लॉन्चिंग में मज़ा आएगा तुम्हें, बहुत सारी चीज़ें हम बताएंगे पीडीएफ्स के बारे में, ठीक है भाई। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लाइक कर दो वीडियो को, शेयर कर दो और चैनल को कर लो subscribe. Bye bye guys, take care, see you, love you all.